हेलो फ्रेंड्स, मैं पंकज कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Quick Knowledge में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, झारखंड की शान और महान क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी 15 अगस्त की शाम को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से रिटायरमेंट की घोषणा कर दिए हैं। यानी कि अब वे इंडियन टीम की तरफ से खेलते हुए कभी नजर नहीं आएंगे। आपको बता दें कि धोनी 2014 में ही टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिए थे। तो जब धोनी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिए हैं तो अब धोनी के जीवन के बारे में और उनके 16 सालों के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानना जरूरी हो जाता है। क्योंकि वे झारखंड के हैं तो झारखंड के प्रतियोगी परीक्षाओं में धोनी से जुड़े प्रश्न तो रहेंगे ही, साथ ही इंडिया के किसी भी एग्जाम में प्रश्न रहने की पूरी संभावना है। तो आज इस वीडियो में हम धोनी से जुड़े उन सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को जानेंगे जिससे एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम धोनी के निजी जीवन के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम उनके क्रिकेट करियर के बारे में जानेंगे। धोनी का जन्म 7 जुलाई 1981 को झारखंड की राजधानी रांची में हुआ था। इनके पिता का नाम पान सिंह धोनी और माता का नाम देवकी देवी है। इनका एक भाई भी है और एक बहन भी। शुरू में धोनी को फुटबॉल में रुचि थी। फुटबॉल में ये गोलकीपिंग करते थे, लेकिन एक दिन जब स्कूल के क्रिकेट टीम में एक विकेट कीपर की ज़रूरत थी तो धोनी को स्कूल के टीम में बतौर विकेट कीपर चुना गया। तब से ये क्रिकेट खेलना शुरू किए थे। आपको बता दें कि धोनी जब बिहार रणजी टीम के लिए खेलते थे, इसी दौरान इन्हें रेलवे में टीटी की नौकरी लगी और 2001 से 2003 तक खड़गपुर में टीटी की नौकरी भी की और यहाँ ये रेलवे टीम के लिए खेलते थे। इसके बाद इनका सिलेक्शन 2004 में इंडियन क्रिकेट टीम में हुआ। तो चलिए अब इनके 16 साल के लंबे अंतर्राष्ट्रीय करियर को देखते हैं। धोनी अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच, जो कि वनडे मैच था, 23 दिसंबर 2004 को बांग्लादेश के खिलाफ खेले थे, जिसमें ये जीरो में आउट हो गए थे। इस पूरे सीरीज में इनका कोई खास प्रदर्शन नहीं था, लेकिन इसके बाद 2005 में भारत का अगला सीरीज पाकिस्तान के साथ हुआ, जिसमें इन्होंने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय शतक लगाया और 148 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली। इसी के बाद पूरी दुनिया धोनी के हुनर से परिचित हुआ। 2005 में ही इन्होंने श्रीलंका के खिलाफ एक सौ तिरासी रनों की पारी खेली, जो कि वनडे सीरीज में इनका हाईएस्ट स्कोर है और ये दुनिया के किसी भी विकेट कीपर के द्वारा खेला गया सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर भी है। 2005 में ही इन्होंने अपना पहला टेस्ट मैच श्रीलंका के खिलाफ खेला था। 2007 में इन्हें टी ट्वेंटी और वनडे का कैप्टन बनाया गया। फिर 2008 में ये टेस्ट का भी कैप्टन बन गए। इनकी कप्तानी में भारत 2007 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता, फिर 2011 में वनडे का वर्ल्ड कप जीता।
फिर 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी का चैंपियन बना, यानी कि इनकी कप्तानी में भारत आईसीसी के तीनों टूर्नामेंट जीता और ऐसा करने वाले ये भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के एकमात्र कप्तान हैं। अब इनके पूरे क्रिकेट करियर के परफॉर्मेंस को एक नज़र में देखते हैं। ये 350 वनडे मैच खेले हैं, जिसमें दस हज़ार सात सौ तिहत्तर रन बनाए हैं, जिसमें 10 शतक भी शामिल है। वनडे में इनका हाईएस्ट स्कोर एक सौ तिरासी रन का है। टेस्ट मैच की बात करें तो ये 90 टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने चार हज़ार आठ सौ छिहत्तर रन बनाए हैं, जिसमें इनका छः शतक भी शामिल है। टेस्ट में इनका हाईएस्ट स्कोर 224 रनों का है। साथ ही ये अंठानवे टी ट्वेंटी मैचेस भी खेले हैं। कप्तान के तौर पर इनका प्रदर्शन देखें तो इनकी कप्तानी में भारत 200 वनडे मैच खेला है, जिसमें कि 110 में जीत मिली है, जबकि 74 मैचों में हार का सामना भी करना पड़ा है। टेस्ट मैचों की बात करें तो 60 टेस्ट मैचों में इन्होंने कप्तानी की है, जिसमें से भारत 27 मैच जीता है, जबकि 18 मैच में हार हुई है। टी ट्वेंटी मैच की बात करें तो बहत्तर टी ट्वेंटी मैच इनकी कप्तानी में भारत खेला है, जिसमें से 42 मैचों में जीत मिली है, जबकि 28 मैच में हार हुई है। तो ये था बतौर कप्तान इनका प्रदर्शन। अब हम देखेंगे कि धोनी को अब तक कौन-कौन से पुरस्कार मिले हैं। पुरस्कार की बात करें तो 2008 और 2009 में लगातार दो साल इन्हें आईसीसी का वर्ष का सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है, जबकि 2008 में ही इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है, जो कि खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। 2007 में इन्हें झारखंड रत्न से सम्मानित किया गया, जबकि 2009 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है, जो कि भारत का चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। 2011 में इन्हें सेना में लेफ्टिनेंट कर्नल का पद दिया गया। इसी प्रकार 2018 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, जो कि भारत का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। तो इतने पुरस्कार धोनी को अब तक मिल चुके हैं। इसे आपको याद रखना है, क्योंकि इससे प्रश्न पूछे जाने की पूरी संभावना है। शायद आपको पता होगा कि धोनी पर एक फिल्म भी बनी है, जिसका नाम है M S Dhoni the untold story. इस फिल्म में धोनी का किरदार सुशांत सिंह राजपूत ने निभाया था। सुशांत सिंह राजपूत के बारे में तो हम जान ही रहे हैं। यह फिल्म 2016 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म के डायरेक्टर नीरज पांडे हैं। धोनी के जीवन को अगर आप और करीब से जानना चाहते हैं तो ये फिल्म आप देख सकते हैं। अच्छी फिल्म है, फिल्म सुपरहिट हुई थी। तो ये धोनी के जीवन पर बनी फिल्म की बात हो गई। इनकी जीवन पर कई किताबें भी लिखी गई हैं, जो इस प्रकार है। जैसे पहली किताब है M S Dhoni captain cool, इसके लेखक हैं अयाज मेनन। अगला है captain cool M S Dhoni store, इसके लेखक है गुलू इजेकियल। नेक्स्ट बुक है द धोनी टच, इसके राइटर हैं भरत सुंदरसन।
अगली किताब है think and win like Dhoni, इसके राइटर हैं स्फूर्ति सहारे। अगली किताब है वाह धोनी, इसके राइटर है अरुण ठाकुर। नेक्स्ट बुक है the man the leader MSD, इसके राइटर हैं विश्वदीप घोष। नेक्स्ट बुक है गट्स एंड ग्लोरी, इसके राइटर है मकरंद वयंगणकर। तो ये है धोनी पर लिखी गई प्रमुख किताबें। आपको मैं शुरू में ही बताया था कि धोनी 2014 में ही टेस्ट मैच से संन्यास ले लिए थे। ये अपना अंतिम टेस्ट मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले थे। लेकिन इनके अंतिम अंतर्राष्ट्रीय मैच की बात करें तो धोनी अपना अंतिम अंतर्राष्ट्रीय मैच 9 जुलाई 2019 को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले थे, जो कि यह वनडे वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मैच था। तो अब धोनी इंटरनेशनल मैच नहीं खेलेंगे, यानी कि वे नीली जर्सी में अब नज़र नहीं आएंगे, लेकिन आईपीएल 2021-22 तक खेलेंगे। आपको बता दें कि 2020 का आईपीएल 19 सितंबर से यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में होगा। आईपीएल की बात करें तो धोनी चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हैं और ये चेन्नई सुपर किंग्स के कैप्टन भी हैं। इनकी कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग 2010, 2011 और 2018 में आईपीएल जीत चुका है। आपको बता दें कि चेन्नई सुपर किंग को 2016 और 2017 में दो साल के लिए बैन किया गया था, तभी धोनी दो साल के लिए राइजिंग पुणे सुपर जायंट की तरफ से खेले थे। तो फ्रेंड्स, ये था धोनी से जुड़ा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जिससे एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।